आप्लस का शो कसौटे जिंदिगी की टू आज सभी लोगों का फेवरिट शो बन गया है जिसका हर एक कलाकार आज काफी फेमस है जो एक्टिंग करके अच्छे कमाई करते हैं और इससे एक लगजरी लाइफस्टाइल जीते हैं लेकिन उन सभी की इस लगजरी लाइफस्टा में काम करने वाले कुछ ऐसे ही चुनिंदा कलाकारों से रूबरू करवाने वाले हैं जो आज एक महेंगे घर में रहते हैं इन्होंने अपने इस घर को क्रीम कलर के पैंट, सुन्दर प्रदो और सोफो से बड़ा ही खुबसूरत सजाया है महेंगे घर के साथ साथ ये लगजरी वाइट कलर की मसरीज बेंच के भी मालिक हैं पूजा बैनर जी निवेदिता बसू का करदार अक्ट्रिस पूजा बैनर जी निभा रही हैं जो अपने हर शो में काम करने का परड़े पचास अजार रुपे चार्ज कर रही हैं जिससे इन्होंने जूहू में 3 करूड का 2BH के फ्लैट खरीदा है जो काफ़ी सुन्दर है जिससे इन्होंने ग्रे सोफे, ग्रीन कर्टेंस और कई लगजरी चीजों से सजाया है इसलिए इनका ये चोटा सा घर काफ़ी सुन्दर दिखता है जिसमें ये अपने पती संदीप से जुआल के साथ रहती है और इस घर के साथ-साथ ये एक ओड़ी गाड़ी की भी मालकिन है पहले करण सिंग रोवर इस शो में मिस्टर बजास का केदार निभा रहे थे जो अपने हर शो का पर एपिसोड डो लाग पच्चास अजार रुपए चार्ज करते हैं जिससे इनोंने करोडों की प्रॉपटी बनाई है पर ये अपनी पत्नी विपाशा के साथ बेंडरा के एक आलिशान अपार्टमेंट पे रहते हैं जो 5 BHK का है जिसके कीमत करीब 10 करोड रुपए है इनके इस घर में एक सुन्दर छट है जहां ये योगा करते हैं वही इनके लिविंग रूम के दो बड़े ब्राउन सोफी और एक बड़ी कॉफी टेबल खूपसूरत बनाते हैं घर को और सुन्दर बनाने के लिए इनोंने वॉल पर इनकी और विपाशा की शादी की तस्वीरे लगाई हुई हैं वही इतने महंगे घर के साथ ये ओड़ी Q7 और टोयटा फॉर्चूनर जैसी महंगे गाड़ियों के भी मालिक हैं शो में अनुराग बासू का लीड रोल एक्टर पार्ट सम्थान ने भार हैं जो आज पर एपिसोड का एक लाख रुपए चार्ज करते हैं और एक्टिंग करके ही इनोंने पिछले साल मुंबई में अपना एक घर खरीदा है जो 3BHK का है जिसके कीमत करीब 4 करोड इनका फर्णाओंडेस प्रेडना का लीड रोल निभा रही है जिसे निभाने का ये पर एपिसोड एक लाख रुपए ले रही है और अपने इसी कमाई से इनोंने मुंबई के जुहू में 2BHK फ्लैट खरीदा है जो करीब 3 करोड रुपए का है ये अक्सर अपने इस घर क कई तस्वीरें सोचल मीडिया पर पोस्ट करती रहती है जिससे पता चलता है कि इनका ये घर काफी सुन्दर है खासकर इनका बेडरूम जिसे इनोंने लाइट से काफी अच्छे से सजाया है वहीं अपनी बैलकनी को इनोंने पीड़ पौदों से सजाया हुआ है जोहां ये और साथ ही टीवी इंडस्टिर से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें